Kamakhya temple में हर रोज़ शाम को छः बजे एक बहुत ही भव्य आरती होता है और ये बात बहुत ही कम लोगों को पता है। यह आरती में जिस थाली से माँ को मंदिर बंद होने से पहले आरती दी जाती है वो आरती का थाली बाहर लाया जाता है और उस आरती के थाली से भक्त भी आशीर्वाद ले सकते हैं और यह आरती में प्रसाद भी मिलता है। नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ प्रियंका और मेरा घर Kamakhya mandir से सिर्फ नाइन किलोमीटर्स की दूरी पर ही है। इसलिए Kamakhya mandir से जुड़ी हुई अद्भुत और रहस्यपूर्ण बातें जानने के लिए देखते रहिए मेरे साथ प्रिया हिंदुस्तानी यूट्यूब चैनल। अभी शाम को सिक्स ओ क्लॉक हुआ है और आप लोग देख सकते हैं मैं हूँ अभी Kamakhya mandir में। मेरा घर Kamakhya mandir से सिर्फ नाइन किलोमीटर की दूरी पर ही है, इसलिए मेरा जब भी मन करता है या माँ का बुलावा आता है तो मैं Kamakhya mandir में चली आती हूँ। तो अभी शाम को Kamakhya mandir में होगा एक बहुत ही मन को शांत कर देने वाला, मन को सुझाने वाला आरती। देख सकते हैं आप लोग, मंदिर का दरवाज़ा बंद हो गया है लेकिन अभी लोग जमा हो गए हैं आरती के लिए। तो चलिए दोस्तों, आज हम लोग Kamakhya mandir में होने वाला आरती देखेंगे। तो दोस्तों शाम का आरती स्टार्ट हो गया है, तो चलिए दोस्तों अब हम लोग आरती देखते हैं। दोस्तों करीब आधा घंटा के बाद ये आरती ख़त्म हो गया है अभी और आप लोग देख सकते हैं मंदिर के गेट में दो पंडित जी एक आरती का थाल लेके खड़े हुए हैं और सभी दर्शनार्थी वहाँ पे जाके थाल से आशीर्वाद ले रहे हैं। और ये आरती का थाल वो आरती का थाल है जिस थाली से माँ को शाम को आरती दी जाती है मंदिर बंद होने से पहले। दोस्तों आरती के थाली से आशीर्वाद लेने के बाद अभी सभी को प्रसाद दिया जाएगा और ये प्रसाद भी Ma Kamakhya mandir के एकदम गर्भगृह के अंदर से ही लाया जाता है। और प्रसाद लेने के लिए सभी लोग अभी लाइन में ऐसे खड़े हुए हैं। क्या दोस्तों आप लोगों को पहले पता था Kamakhya mandir में हर रोज़ ऐसे शाम को बहुत ही भव्य आरती होता है और प्रसाद भी मिलता है? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बोलिएगा। प्रसाद लेने के लिए देखिए दोस्तों, मुझे भी एक डिस्पोजेबल कटोरी मिला है और मैं भी अभी लाइन में खड़ी होने के लिए जा रही हूँ। और प्रसाद में क्या मिलता है आप लोगों को मैं अवश्य दिखाऊंगी।
और ये देखिए दोस्तों, ये है वो प्रसाद, ये मीठा प्रसाद है। ये प्रसाद मतलब हाथ में लेके मुझे बहुत ही अच्छा फील हो रहा है अभी, ऐसा लग रहा है मतलब माँ का आशीर्वाद जैसे मेरे हाथों में है। आप लोग भी जब Kamakhya mandir के दर्शन के लिए आए तो हो सके तो ये शाम का आरती आप लोग भी ज़रूर देखिएगा, मन को बहुत ही अच्छा लगेगा आप लोगों को। Kamakhya mandir से जुड़ी हुई और भी कोई बात या रहस्यपूर्ण बात अगर आप लोग जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा। और आज का ये वीडियो देख के कैसा लगा वो भी आप लोग ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, मैं आप लोगों को Kamakhya mandir का एक लाइव दर्शन कराने के लिए बहुत ही ज़्यादा उत्सुक हूँ, लेकिन इसके लिए मेरे यूट्यूब चैनल में, प्रिया हिंदुस्तानी यूट्यूब चैनल में वन थाउजेंड सब्सक्राइबर होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इसलिए दोस्तों मैं आप लोगों से अनुरोध करती हूँ, आप लोग जल्दी से जल्दी मेरे प्रिया हिंदुस्तानी यूट्यूब चैनल में वन थाउजेंड सब्सक्राइबर कर दीजिए, ताकि मैं आप लोगों को जल्द ही जल्द Kamakhya mandir का एक लाइव दर्शन करा सकूँ। दोस्तों, मैंने अभी तक Kamakhya mandir के ऊपर बहुत सारा वीडियो बनाया है, जैसे ambubachi mela के ऊपर, ambubachi कपड़ा के ऊपर, Kamakhya mandir के नॉन वेज भोग इत्यादि इत्यादि के ऊपर। सारा वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अगर आप लोगों का मन करे तो वो सारा वीडियो भी आप लोग ज़रूर देखिएगा, आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगेगा। और दोस्तों, अगर आप लोग जानना चाहते हैं Kamakhya mandir के ambubachi कपड़ा यानी लाल कपड़ा कैसे मिलेगा, तो आप लोग ये राइट वाला वीडियो देखिए। और अभी दो हज़ार इक्कीस सितंबर से Kamakhya mandir के दर्शन के लिए कौन कौन सा कोविड रूल का फॉलो करना पड़ता है, अगर वो जानना चाहते हैं तो आप लोग ये लेफ्ट वाला वीडियो देखिए। तो ठीक है दोस्तों, मेरे ही कोई दूसरे वीडियो में आप लोगों से फिर से मिलते हैं।